दोस्तों मेहद है, आप लोग डिखे है Technology 19 दोस्तों, जिंदगी चाहे एक दिन की हो या फिर चार दिन की उसे ऐसे जियो कि जिंदगी आपको नहीं आप जिंदगी को मिले हो दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे एक ऐसे ब्रैंड की, एक ऐसे नए ब्रैंड की जिन्होंने अपना फोन, टीन फोन इंडिया पे लॉंच किया है तो चलिए दोस्तों, जानते है कौन सा ऐसा ब्रैंड है क्या-क्या उनके फोन है जो इंडिया में लॉंच हो चुके है और क्या आपको यह फोन खरीदना चाहिए या फिलने तो चलिए दोस्तों, शुरू करता है दोस्तों, अगर बात किया जाए इंडिया की मुबाइल मार्केट की तो यहाँ पर हर एक कंपनी अपना एक नया फोन एक फोन लॉंच करना चाहता है उस होर में दोस्तों, अभी यहाँ पर चाइनेज कंपनी है, जिसका नाम है कुमियो तो उन्होंने अपना तीन फोन इंडिया पर लॉंच कर दिया है जिनका नाम है C1 कुमियो C1, कुमियो S1 और कुमियो P1 दोस्तों अगर बात क्या जाए इन तीनों फोनों की तो इन तीनों की फोन की जो C1 है वो आपको 5 इंस की डिस्प्ले और S1 आपको 5.2 और P1 आपको 5.2 की डिस्प्ले के साथ मिल जाएगा तीनो ही फोन की डिस्प्ली की डिटिरिशन आपको 720 x 1 to 80 pixels की मिलेगी बात के जए इनकी प्रोसेसर की तो C1 आपको तीनो ही फोन आपको 1.3 गेगा हर्च क्वाट को प्रोसेसर के साथ मिलेगा यहां पर प्रोसेसर साथ मीडिया टेक होगा लेकिन यहां पर स्पेसिफिकेशन पर वो नहीं दिख रहा है आगे अगर बात करें इसकी RAM की तो C1 1 GB के साथ S1 2 GB के साथ और P1 3 GB RAM के साथ आएगा तीनो ही फोन आपको 32 GB का internal storage देगा और उसे आप 128 GB तक बढ़ा सकते हैं by using microSD card अगर बात क्या जाए कैमरी की तो यहां पर C1 आपको 8 MP का rare और 5 MP का front camera देगा और बाकी S1 और P1 आपको 13 MP का rare और 8 MP का front camera देखी अगर बात क्या जाए इसके operating system की तो तीनो ही phone Android 7.0 को run करेगा साधे में इसकी battery की बात क्या जाए तो पहले आपका C1 और S1 model है वो करीबन 2700 mAh की battery के साथ आएगा लेकिन आखरी का जो phone है P1 वो 5000 mAh की बड़ी battery के साथ आपको मिलेगा आगे अगर बात क्या जाए इसकी connectivity options के तो तीनो ही phone आप लोगो dwell sims setup के साथ मिल जाएगा जो आपको 3G4G की connectivity देगी अगर आगे बात क्याए इसकी अलग connectivity options के तो तीनो ही phone में आपको wifi, bluetooth और GPS मिलेगा except the P1 मतलब last वाला phone cameo P1 में आप लोगो 3.5 mm jack मिल जाएगा अगर बात करें sensors की तो तीनो ही phone में कुछ भी sensors नहीं लगा गया है जो last वाला phone है जो 5000 mAh के साथ आ रहा था battery उस phone में आप लोगो एक fingerprint sensor मिल जाएगा जो आपको rear camera के नीचे दिख जाएगा बाकी इन तीनो फोनों में last वे जो आपका fingerprint sensor है उसको चोर के P1 में जो fingerprint sensor है उसको चोर के बाकी किस कोई भी sensors इन तीनों फोनों में आप लोगो नहीं दिखेगा अगर बात करें इनकी price की तो आपको C1 वाला जो phone है वो आपको 5999 रुपीज में S1 8999 रुपीज में और P1 9999 रुपीज में आप लोगो मिल जाएगा तो पहले तो मैं आप लोगो कहूंगा कि इस phone कुछ भी special नहीं है क्यूंकि क्यूंकि मैं अभी यह चोचा था कि Cameo जो brand है यह क्या चोच के अपना phone market में उता रहे है क्योंकि जब भी कोई एक नहीं company किसी एक नहीं market में launch करती है अपना phone मेरे ख्याल से कुछ ऐसा होना चाहिए धमाकरदार होना चाहिए कि सब लोग उस phone के तरफ देखे लेकिन है आपका C1 उससे अच्छा तो better option आप लोगो जोलो में मिल जाएगा और उससे कब प्राइस में मिल जाएगा अगर इससे कुछ low edge में मिल जाता है अगर आप लास वाला model P1 वाला model भी आप लोगो 6000 के अंदर मिल जाता तब खरीदो क्योंकि sensors तो है नहीं एक ही sensor है finger pinch sensor बाकी तो ही नहीं कुछ में तो आप लोग इससे ignore करो खुच करो और comment में लिखो कि क्या आपको क्या लगता है यह phone इंदिया में भिकेंगे इंदिया में अच्छी तरह से इनकी market चलेगी या फिर फ्लॉप हो जाएगा दोस्तों आज के लिए इतना ही आसा कता इंदिया में अच्छा market कर पाएगा साथे में इस channel को subscribe कर लिजेगा और इस bell icon को दबा दीजेगा क्योंकि जितने भी हम लोग नए वीडियो लाएंगे उसका notification आपको मिल जाएगा दोस्तों आज के लिए इतना ही जहिन भात्माता कीजए